गुड़ मॉर्निंग प्यारे बच्चों कैसे है आप सब तो आज हम क्या करने वाले है आज हम करने वाले है हिंदी और हिंदी में हम कौन सा पार्ट कर रहे है हिंदी में हम कर रहे है पार्ट तीन और इस पार्ट का नाम क्या है इस पार्ट का नाम है मोटू राम ने खाए लड़ू तो बच्चों, आज हम पाठ तीन मोटू राम ने खाए लड़ू के प्रश्ण उत्तर करेंगे क्या करेंगे? प्रश्ण उत्तर तो चलिए शुरू करते हैं हमारा पहला प्रश्ण है मोटू राम गाउं क्यों गए थे? मोटू राम गाउं इसलिए गए थे क्योंकि उनके भाई के घर शादी थी मोटू राम गाउं क्यों गए थे? मोटू राम गाउं इसलिए तो गए थे ना? क्योंकि उनके भाई की क्या थी शादी थी तो मोटु राम गाउं इसलिए इसलिए गए थे क्योंकि उनके भाई के घर शादी थी स्टूडेंस मोटु राम गाउं क्यों गए थे मोटु राम गाउं इसलिए गए थे क्योंकि उनके भाई के घर शादी थी हमारा अगला प्रश्ण है मोटु राम की भाबी ने चाय के साथ क्या भिचवाया तो मोटु राम की भाबी ने चाय के साथ क्या-क्या भिचवाया था बून्दी के लड्डू और मठरी मठरी भिचवाया भिचवाया था? मोटु राम की भाबी ने चाय के साथ बून्दी के लड्डू और मठरी भिचवायाई हमारा प्रश्ण तीन है हलवायी ने लड्डू का थाल कहा रखा था? हलवायी ने लड्डू का थाल कहा रखा था? हलवायी ने लड्डू का थाल मोटू राम के कमरे में रखा था जब मोटू राम के भाई ने उन्हें आराम करनी के लिए कहा था तो हलवायी ने उसी कमरे में आकर क्या रख दिये थे? लड्डू का थाल रख दिया था तो हलवाई ने लड़ूओं का थाल कहा रखा? मोटू राम के कमरे में रखा प्रश्न चार है हलवाई ने मोटू राम से क्या पूछा? अब हलवाई ने मोटू राम से क्या पूछा था? जब हलवाई ने अपने लड़ूओं का थाल मोटू राम के कमरे में रखा और उसके बाद जब हलवाई को वहाँ पर लड़ूओं का थाल नहीं मिला तो हलवाई ने मोटू राम से क्या कहा? क्या पूछा था? चलिए देखते हैं हलवाई ने मोटू राम से पूछा अरे यहां लड़ूओं का थाल रखा था वह कहां गया हलवाई ने मोटू राम से क्या पूछा कि अरे यहां लड़ूओं का थाल रखा था वह कहां गया आखरी प्रश्ण है लड्डू कहां थे लड्डू कहां थे बच्चो लड्डू मोटू राम के पेट में थे कहां थे लड्डू मोटू राम के पेट में थे और मोटू राम ने आखरी में क्या कहा था थाल पड़ा है वहाँ और लड्डू है यहाँ तो बच्चो आपको इन प्रश्ण उत्तरों को अपनी कॉपी में कैसे लिखना है चलिए देखते हैं सबसे पहले आप लिखेंगे डेट और राइट साइड में what you will write? you will write classwork at the right side of your notebook After that, you will write Monday And what do we call Monday in Hindi? Sombar उसके बाद सबसे पहली लाइन में आप लिखेंगे Part 3 Part 3 लिखने के बाद अगली लाइन में आप लिखेंगे Part का नाम मोटू राम ने खाए लड़ू Part का नाम लिखने के बाद आप लिखेंगे प्रश्न उत्तर उसके बाद आप लिखेंगे पहला प्रश्न मोटू राम गाउं क्यों गए थे? उसके बाद आप लिखेंगे उत्तर एक उत्तर एक लिखने के बाद आप लिखेंगे प्रश्न दो मोटु राम की भावी ने चाय के साथ क्या भिजवाया उसके बाद आप लिखेंगे प्रश्न तीन हलवाई ने लड़ूओं का थाल कहा रखा था प्रश्न चार हलवाई ने मोटु राम से क्या पूछा प्रश्न पाँच लड़ू कहा थे तो बच्चो ऐसे आपको अपना हिंदी का सारा वर्क अपनी नोटबुक में करना है उपर वाली मात्रा उपर वाली लाइन में टच और नीचे वाली मात्रा नीचे वाली लाइन में टच और छट बिल्कुल सीधी तो बच्चो घर पर रहें और सुरक्षित रहें धन्यवाद